हेलो डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पे। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको कक्षा छठवीं विज्ञान विषय का पूरा रियल प्रश्न पत्र बताने वाली हूँ, ठीक है। कक्षा छठवीं का जो आपका होने वाला है कल, यानी कि 12 अप्रैल का रियल 100% रियल पेपर हम देख रहे हैं, एकदम असली। तो इसको पूरे हल कर लेना, 60 में से 60 अंक हासिल करना है तो ये प्रश्न पत्र को कर कर ही जाना, ठीक है। वीडियो को लाइक करना, अपने सभी दोस्तों तक वीडियो को पहुंचा देना। पूरा सॉल्यूशन भी इस वीडियो में आपको बताया जा रहा है, ठीक है। और अपने फ्रेंड सर्कल ग्रुप में तो आप शेयर कर दोगे, लाइक भी कर दोगे, सब्सक्राइब करना ही करना है। और देखो पीडीएफ फ्री में डाउनलोड हो रही है, कैसे? A R F India dot com, आपको ये जाना है गूगल पे, गूगल पर जाकर टाइप करना है A R F India dot com, ठीक है। ये टाइप करोगे, वहाँ पर आप क्लास भी टाइप कर सकते हो, सिक्स्थ साइंस, ठीक है। इतना आपको टाइप करना है और सर्च बटन दबा देना है। इसके बाद में एक लिंक खुलेंगे, उस पर A R F India dot com लिखा रहेगा, उस पर जाना है और फ्री में एकदम पीडीएफ डाउनलोड हो जाएंगे, ठीक है। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ना लिंक दी गई है, उस पर भी जाकर आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। इसके अलावा आपको क्या करना है, आपको आगे वीडियो के एंड में एक बार देखना, आपको पूरा बताया गया है पीडीएफ की प्रोसेस कि पीडीएफ को कैसे डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। 60 अंक का कुल पेपर होने वाला है, पूरे 60 में 60 आपको मिलेंगे। विषय है आपका विज्ञान, ठीक है, कक्षा छठवीं। चलो सबसे पहला प्रश्न है, सोनू ने चींटियों, उसको है, आपको देखना है, सोनू ने चींटियों की कतार के बीच में पेंसिल रखकर उनका रास्ता रोका तो कुछ चींटियां अपनी कतार से अलग चलने लगती, क्यों? क्योंकि उन्हें अपने साथी चींटी की गंध नहीं आती, इसलिए वो अलग हो जाती। जब चींटी एक के पीछे एक जो कतार में चलती है ना, ये एक चींटी दूसरी चींटी की सुगंध सूंघ कर चलते हुए जो इनकी कतार एक जैसी चलती है, एक दूसरे की सुगंध सूंघ के, ठीक है। कुछ पक्षियों की दृष्टि इतनी तेज होती है कि हमसे भी 4 गुना अधिक दूरी से वस्तु को देख सकते हैं। ऐसे पक्षियों का समूह जो दूर से देख सकते हैं वो है चील, बाज और गिद्ध, ठीक है। चलो अगला प्रश्न है, सबसे महत्वपूर्ण यहाँ से है, गाजर, पपीता और मछली का तेल किस विटामिन के स्रोत है? गाजर में विटामिन ए, पपीते में विटामिन बी, विटामिन ए और मछली के तेल में भी विटामिन ए, सभी में विटामिन ए होता है, बिल्कुल सही। जो विटामिन बी होता है इसके भी अलग अलग प्रकार होते हैं, बी ट्वेल्व, ठीक है। ये विटामिन डी सूर्य प्रकाश से हमें मिलेगा, विटामिन सी खट्टे पदार्थों से, खट्टे फलों से, नींबू, संतरा, ठीक है, इनसे। चलो अगला क्या है, हमारे शरीर की रोगों से रक्षा करने में भोजन का कौन सा घटक सहायक है? इनमें से कौन सा घटक सहायक है? कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, विटामिन या खनिज? तो सहायक है आंसर नंबर सी, विटामिन। जितने विटामिन होंगे हमारे जो है रोगों से रक्षा होगी। विटामिन यदि हमारे पास है विटामिन ए तो हमें रोग बहुत ज़्यादा मात्रा में तो हमारी आंखें स्वस्थ रहेंगी, विटामिन बी है तो हम जो हमारे हाथ पैर सभी स्वस्थ रहेंगे, ठीक है। विटामिन सी है तो हमारे जो चोट रक्षा कवच है वो बना रहेगा। तो ऐसे विटामिन हमें स्वच्छ स्वस्थ रखते हैं।
ठीक है, इनकी भूमिका अहम होती है विटामिन की। जब एक बर्तन में तेल और पानी को मिलाया जाता है तो निम्नलिखित में से क्या होगा? देखो एक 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 आप गिलास में एक बाल्टी में पानी रखा, ठीक है। अब आप कभी कभी पूड़ी खाते हो, तेल के हाथ रहते हो और आप वो पानी में दे देते हो, देखना ऊपर एक छाया छाया जैसी जम जाती तेल की। क्या होता है? पानी, देखो ऑप्शन भी है, तेल नीचे बैठ जाएगा और पानी ऊपर तैरेगा। तेल और पानी दोनों आपस में घुल जाएँगे, पानी एवं तेल की अलग अलग कई परतें बनेंगी, पानी नीचे बैठ जाएगा और तेल ऊपर तैरेगा। तो क्या होगा? पानी जो है ऊपर जो छाया छाया तेल की जम जाती है ना एक अलग सी परत, तो तेल ऊपर तैरने लगता है। तो ये आपका आंसर भी सही उत्तर है कि पानी नीचे बैठ जाएगा और तेल ऊपर तैरने तैरने लगेगा, ठीक है। जो तेल की परतें हैं ना अलग अलग सी तैरने लगेगी, ठीक है। आगे, प्रदूषण रहित वाहनों का इनमें से समूह कौन सा है जिनसे धुआँ नहीं निकलता, शोर नहीं मचता? जहाज, कार, ऑटो रिक्शा है क्या? ट्रक, बस, स्कूटर है क्या? बस, कार जो है ये है क्या? नहीं तो साइकिल, बैलगाड़ी, घोड़ा गाड़ी, बिल्कुल सही है। इनसे कोई प्रदूषण नहीं है, इनको पेट्रोल डीजल की आवश्यकता भी नहीं होती है और इन, इनसे आपको एकदम मतलब वातावरण स्वच्छ रहता है, ठीक है। चलो आगे है, मसूड़ों से खून आना, घाव भरने में अधिक समय लगना, ये किस रोग के लक्षण हैं? ये है स्कर्वी के लक्षण, सही है आंसर ए। और रिकेट्स जिसमें हड्डियाँ जो है थोड़े शरीर टेढ़ा तिरछा हो जाता है, पैर वगैरह, ठीक है। घेंघा जिसमें गला बड़ा सा हो जाता है और एक है बेरी बेरी रोग, ठीक है, अलग अलग रोग है। चलो आगे है, रेशे से तागा बनाने की विधि को क्या कहते हैं? इसमें मेथड भी दी गई है, चित्र आपको मिलेगा अपनी उत्तर पुस्तिका में, ध्यान से देखना। तो जो विधि है ना इसको कताई कहते हैं, क्या कहते हैं? कताई। चलो अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में समूह में मेल खाने वाला समूह ज्ञात कीजिए। कुर्सी, पलंग, मेज, बच्चा, अलमारी या गुलाब, चमेली, नाव, गेंदा, कमल, ठीक है। तो जो मेल खा रहा है वो देखते हैं। तो इनमें से देखो सारी चीज़ें वैसे तो बहुत डिफरेंट है। देखो इसको समझने के लिए आपको क्वेश्चन को समझना है। कुर्सी है, पलंग है, मेज है, अलमारी है, ये सारी वस्तु है, लेकिन इन सब के बीच में एक अलग है, वो कौन सा है? बच्चा, जो जीवित इंसान है, तो ये भी गलत है हमारा, ये समूह सही नहीं है। गुलाब फूल होता है, चमेली भी फूल होता है, गेंदा भी और कमल भी, लेकिन नाव फूल है क्या? नाव नहीं, ये तो एक वस्तु है, फूल नहीं है, तो ये भी गलत है, ठीक है। चीनी, नमक, रेत, कॉपर सल्फेट, ठीक है, इनमें भी चीनी, नमक, रेत, तो ये तो हमारे विलयन के इसमें हम इनको लेते हैं, तो आता है कॉपर सल्फेट, इनमें भी अलग है, तो ये भी उत्तर नहीं है। अब देखो एल्यूमिनियम, आयरन, तांबा, चांदी, सोना, जी हाँ ये आपका उत्तर है। क्यों? ये सारी धातु है, मतलब इनमें कोई भी एक दूसरे से अलग नहीं है। ये बिल्कुल सही उत्तर है आपका, उत्तर नंबर सी, ठीक है। क्या सही है? सी नंबर का उत्तर सही है। इसमें सभी धातु धातु है, बाकी सब में कुछ ना कुछ अलग है।
चलो आगे क्या है, नीचे दिए गए कथनों में से कौन सा कथन सत्य है? पत्थर पारदर्शी होता है, सोने का तार चमकदार होता है, चाक जल में विलीन हो जाता है और तेल जल के साथ विलय है। तो चाक जल में विलीन नहीं होता, उसका जो बारीक बारीक टुकड़े ना नीचे जम जाते हैं तली में, वो घुलती नहीं है। तेल जल के साथ घुलता है कि नहीं, उसकी परत ऊपर जम जाती है। पत्थर के आर पार आप देख सकते हो क्या? नहीं। तो ये तीनों आपके गलत है। तो फिर सही कौन सा? ये है सोने का तार चमकदार होता है, सोने के आभूषण चमकते हैं, बिल्कुल सही उत्तर है। चलो अगला, बीजों को अंकुरित करने के लिए निम्न में से क्या आवश्यक है कि बीजों को गीले कपड़े में लपेट कर रखना जिससे वह अंकुरित हो जाए, ठीक है। ये करते हैं जिससे चने वगैरह खाते होंगे, अपने अंकुरित मूंग दाल भी खाई होंगी, बिल्कुल ये, ठीक है। आगे क्या है, निम्न में से कौन सी वस्तु पानी में तैरती है? पत्थर डाल के देखना डूब जाएगा, सुई भी डूब जाएगी लोहे की, लोहे की कील भी डूब जाएँगी लोहे की, लेकिन प्लास्टिक से बनी गेंद छपक छपक होगी पानी पे, ठीक है, डालकर देखना कभी। निम्न में से कौन सा जैव घटक नहीं है? जंतु तो है जो सांस लेते हैं, ठीक है, सूक्ष्मजीव भी यानी जिनकी है जरूरत, पौधे, पर्वत नहीं है, तो सही उत्तर होना चाहिए पर्वत, ठीक है, राइट आंसर लिख लीजिएगा पर्वत। चलो आगे क्या है, पौधे और जंतु में पाए जाने वाले विशिष्ट लक्षण जो उन्हें आवास में रहने के योग्य बनाते हैं वो क्या है? आवास या परिवेश, ठीक है, इसको देख लेना उत्तर को। आगे है, बुझो गीली मिट्टी को सांचे में डालकर मुखौटा बनाता है, फिर उसे तोड़कर उसी मिट्टी में दूसरे में सांचा डालकर मुखौटा बना रहा था। मतलब एक छाछा उसमें मिट्टी डाला फिर छाछा बनाया, ऐसा कर रहा है, तो गीली मिट्टी में परिवर्तन हो रहा है। तो ये कौन सा परिवर्तन? तो ये उत्क्रमणीय परिवर्तन है। जैसे बर्फ लिया, उसको पिघलाया, पानी बना, फिर पानी को फिर से फ्रिज में हमने रख दिया, फिर से वो बर्फ बन गई, फिर से पानी, मतलब जो परिवर्तन होते रहता है होते रहता है, ये उत्क्रमणीय परिवर्तन कहलाता है, ठीक है। बी नंबर का उत्तर सही है। उत्क्रमणीय परिवर्तन लिख लीजिएगा। मनुष्य के हृदय और फेफड़ों की रक्षा कवच कौन प्रदान करता है? मेरुदंड, अस्थि, उपास्थि या पसली पिंजर? तो पसली पिंजर प्रदान करता है, ठीक है, सुरक्षा कवच। पीडीएफ एआरएफ इंडिया पे मिलेगी आपको। विद्युत परिपथ में विद्युत धारा प्रवाहित होने की दिशा इनमें से कौन सी होगी? ठीक है, ये आपको देखना है। तो सही उत्तर क्या होगा? विद्युत सेल से टर्मिनल की ओर, ठीक है, तो ये सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए। चलो नेक्स्ट है, कौन सी दो गैसें मिलकर वायु का 99% भाग बनाती है? तो ऑक्सीजन और नाइट्रोजन दोनों मिलकर बनाती है, ठीक है, सही उत्तर बी नंबर का। नेक्स्ट क्या है, वर्तुल गति किसे कहते हैं? तो घूर्णन करते समय अंकित चिन्ह से दूरी समान रहे, इसको घूर्णन गति, वर्तुल गति कहते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या है, सूर्य ग्रहण के समय सूर्य किस रंग का हो जाता है? तो भूरे रंग का हो जाता है।
चलो आगे है प्रश्न क्रमांक ग्यारह से बीस। कोई तीन स्रोतों के नाम लिखिए जिनमें विटामिन सी पाया जाता है, ठीक है। तो खट्टे पदार्थ लिख लीजिए, सारे खट्टे फल हो गए, आंवला, नींबू, अमरूद, कच्चा आम, संतरा, अंगूर, इन्हें में विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाया जाता है। तीन अंक का प्रश्न है, ग्यारह से बीस आपको कुल तीस अंक के प्रश्न आएँगे, ठीक है। विटामिन सी के प्रमुख स्रोतों को चित्र सहित बताइए, ठीक है। तो विटामिन सी के प्रमुख स्रोत नींबू का बना लीजिएगा चित्र, संतरा का बना लीजिएगा, आम का बना लीजिएगा, आंवला, मौसम्बी, ठीक है, इनके बनाना। संश्लिष्ट तंतु किन पदार्थों से मिलकर बनते हैं, संश्लिष्ट तंतु के उदाहरण दीजिए, ये आपका अगला प्रश्न है, ठीक है। फिर आगे क्या है, आगे है निम्न पदार्थों से बनी दो दो वस्तुओं के नामों की सूची बनाइए। लकड़ी, चमड़ा, प्लास्टिक। लकड़ी से मेज बनती है, कुर्सी बनती है, अलमारी बनती है, चमड़े के बेल्ट बनते हैं, जूते बनते हैं और बैग, ठीक है। प्लास्टिक से बाल्टी, मग, थैली, बॉटल, प्लास्टिक से तो टिफिन, हर चीज़ प्लास्टिक की बनी होती है, ठीक है। तो आप बहुत सारे नाम इसमें लिख सकते हो। आगे क्या है, कागज़ से बनाई जा सकने वाली छह वस्तुओं के नाम। डलिया, कागज़ की नाव, गेंद, मेंढक, गुड़िया, किताबें और अखबार। कागज़ से और भी बहुत सारी चीज़ें बनाई जा सकती है, ठीक है। ये उत्तर लिखना। मृत सागर में हम ऐसे तैर सकते हैं जैसे आराम से लेटे हो, इसका कारण क्या है? मृत सागर में नमक की मात्रा अधिक होती है, जिस कारण आराम से लेटे रहते हैं, ठीक है, नमक की मात्रा ज़्यादा होने के कारण। ये लिख लेना, ठीक है, आराम से लेट सकते हैं इसमें। आगे क्या है, जीवों में संवेदी इंद्रियाँ कौन कौन सी होती है, कोई तीन इंद्रियों के नाम लिखो। संवेदी इंद्रिया नाक, जिनसे हम महसूस करते हैं, त्वचा, आँख और जीभ, ठीक है, जिनसे देख सकते हैं, ये वाले तीन अंक का प्रश्न है, ये लिख लीजिएगा। आगे है, सांप के काटने पर जहर से बचने के क्या उपाय है, ठीक है। तो इसके लिए सांप के काटने के तुरंत बाद हमें क्या करना चाहिए, उस अंग के ऊपर, जैसे जहाँ हाथ पे काटा हो, पैर पे काटा, उस अंग के ऊपर हमें नीचे क्या करना चाहिए, नीचे कर कर कपड़ा बांध देना चाहिए, और ठीक है, और काटे के स्थान पर चीरा लगाकर वहाँ का खून निकाल देना चाहिए और डॉक्टर को तुरंत दिखाए, ठीक है। ये आपके सबसे अच्छा उपाय है सांप के काटने पर। फिर आगे क्या क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, वो है पौधों में जड़ों के क्या कार्य। तो जड़ों के कार्य, जड़ों से पानी और खनिज लवण का अवशोषण होता है। पौधों की जड़ें जो होती है आ, क्या करती है, ये मिट्टी को मजबूती से पकड़े रखती है, ठीक है। तो ये जड़ों के प्रमुख कार्य हैं। खनिज लवण इसमें भरे हुए रहते हैं। चलो आगे क्या है, नेक्स्ट है, पहले इतना लिख लीजिए, ठीक है। फिर पेड़ों की जो है डटकर उसको पकड़ कर रखती है।
आगे है मेरुदंड किसे कहते हैं, इसका क्या कार्य है? तो मेरुदंड पीठ की हड्डियों का समूह जो मस्तिष्क के पीछे भाग से निकल गुदा के पास तक जाता है। इसके कार्य लिख लीजिए। मेरुदंड मनुष्य को सीधा रखता है और मस्तिष्क के कार्य में सहायता प्रदान करता है। हमारे पीठ पे जो एक खड़ा जैसा होता है ना, जिसके सहारे हम खड़े रहते हैं, तो वो मेरुदंड है, ठीक है, मेरुदंड लिख लेना। चलो नेक्स्ट हम देख लेते हैं लघु दीर्घोत्तरीय प्रश्न 21 से 24। विटामिन और खनिज लवणों के अभाव के कारण होने वाले प्रमुख रोगों कौन कौन से हैं, रोगों के नाम तथा लक्षण भी लिखिए, ठीक है। विटामिन ए की कमी से हमें क्या हो जाता है, रतौंधी। विटामिन बी की कमी से हमें क्या हो जाता है, बेरी बेरी। विटामिन सी की कमी से हमें क्या हो जाता है, स्कर्वी। विटामिन डी की कमी से हमें क्या हो जाता है, रिकेट्स। तो ये कुछ विटामिन है, इनके प्रमुख रूप से आप लिख लीजिएगा, ठीक है। आगे और बताया जाएगा इसके उत्तर भी। पारदर्शी, अपारदर्शी, पारभासी पदार्थों को उदाहरण सहित वर्णन करिए, ठीक है, ये क्वेश्चन है आपका। और है दो चुंबकों के बीच किस स्थिति में आकर्षण तथा किस स्थिति में प्रतिकर्षण होता है, चित्र के माध्यम से स्पष्ट कीजिए। चित्र बनाना है आपको और इसको समझाना है। चलो देखते हैं। तो प्रत्येक चुंबक के कोई दो ध्रुव होते हैं, एक सा उत्तर ध्रुव, एक दक्षिणी ध्रुव, एक उत्तर ध्रुव, एक दक्षिणी ध्रुव, ठीक है। एक चुंबक है, उसको आप कितने भी टुकड़े करते जाओगे ना, सबके दो दो ध्रुव होंगे। तो एक को एन अर्थात हम क्या कहते हैं उत्तर, तथा दूसरा सिरा एस अर्थात हम इसको दक्षिण कहते हैं, ठीक है। तो उत्तर दक्षिणी दोनों ध्रुव होते हैं और यदि दो चुंबक के विपरीत ध्रुव एक साथ होंगे तो उनमें आकर्षण होगा, और यदि दोनों ध्रुव क्या हो गए समान, यानी दोनों एन एन या एस एस होंगे तो उनमें प्रतिकर्षण होगा, मतलब वो नहीं चिपकेंगे, ठीक है। ये उसके बाद क्या है, अगला है विद्युत खंभों या विद्युत उपकेंद्रों के पास चेतावनी या खतरे का निशान बने होने का क्या महत्व है, ठीक है। ये आपके कुल प्रश्न थे 24, एक से लेकर 24 तक मैंने आपको बताया है। 21 से 24 जो प्रश्न उत्तर है वो भी आपको जल्दी प्रोवाइड कर दिए जाएंगे, आप इनको क्वेश्चन को हल कीजिएगा, फट से याद कर ले। ये पूरे हंड्रेड प्रतिशत रियल है। गूगल पर जाना है, गूगल पर क्या टाइप करना है, A R F India dot com. ये पीडीएफ पूरी की पूरी आप फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं आंसर सहित। बस गूगल पर जाइए, सर्च कीजिए A R F India dot com, जहाँ पर सारी पीडीएफ्स अवेलेबल है। वीडियो को लाइक कीजिएगा, यही प्रश्न पत्र आपको कल के पेपर में आएगा, और वीडियो को अपने सभी दोस्तों में शेयर जरूर से करें। तो चलिए मिलते हैं नए वीडियो में। वीडियो को सभी दोस्तों तक पहुंचाइए, शेयर भी कीजिए, लाइक भी कीजिए, कमेंट भी कीजिए, और कोई प्रश्न नहीं बन रहा हो उसके लिए भी आप कमेंट कर सकते हैं ताकि आपको उसके उत्तर भी प्रोवाइड कर दिए जाए, ठीक है। पीडीएफ के लिए आप एक पीली पट्टी दिख रही है, उस पर भी जाकर पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो, A R F India dot com. चलिए मिलते हैं नए वीडियो में। Thanks for watching.
अब हम देख लेते हैं आप पीडीएफ को कैसे डाउनलोड करेंगे। सबसे पहले आप गूगल पर आ जाइए, ठीक है, जहाँ पर सर्च करते हो सर्च बटन पर आपको आना है और देखिए यहाँ पर आपको दिख रहा है ना, यहाँ पर टाइप कर लीजिएगा, क्या टाइप करना है, W W dot A R F India dot com eighth class, ठीक है। देखिए यहाँ पर पहले से टाइप किया है तो मैं इसी को क्लिक कर रही हूँ, आप चाहो तो यहाँ पर क्या कर सकते हो, टाइप भी कर सकते हो। फिर उसके बाद में यहाँ पर आपको दिख रहा है तो आप इसी पर क्लिक कर सकते हो, इसमें आपको पीडीएफ मिल जाएंगी या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है वो भी मिल जाएगी। तो ये जो पीडीएफ डाउनलोड करने की प्रोसेस, इसमें से आप आगे से डाउनलोड कर सकते हो पीडीएफ को, ठीक है।